कहानी की शुरुआत में हम डैनिस नाम के एक मच्छवारे को देखते हैं जो नंगा होकर म्यूजियम में मौजुद एक फिस्ट एंग को साफ कर रहा था अब म्यूजियम में आए सभी लोग जब रंग विरंगी मचलियों के साथ ड्यूस को बिना कपरों के तैरते हुए लेकिन एलिसन के पास उससे करवानी के लिए कोई भी काम नहीं था इसी बीच वो एलिसन से दो चार घोंगा मांगता है ताकि वो घर जाकर उसे पका कर खा सके एलिसन जब घोंगा निकालने के लिए फिश टैंकर के अंदर हाथ डालती है तब ही उसकी चूचिया पानी के जाकने लगता है डियूस भी यह सब कुछ देख रहा था और आगे वो उसकी चूचियों की तारिफ करके वहांसे चला जाता है इसी बीचे घर के सामने पहुँचते ही उसकी मुलाकत एंटॉइन नाम के एक आदमी से होता है जो अपने साथ अपने घर पर एक पठा के लड देती है आगे जब वो एक गंदे पूल को साफ कर रहा था तब ये खतरनाक मचली उसकी पपी लेकर जाता है जिससे डर के मारे उसकी फटकर हाथ में आ जाती है और वो उसी पानी में गोते लगाने लगता है तब उसे वहां पर एंटॉइन आकर उठाता है डियूस को यहा इसे लेकर मचलिया तक लाखो डॉलर्स के थे एंटॉइन जब वाश्रूम जाता है तब यूसे एक लड़की वाइसमेल भेजकर 3500 डॉलर के बदले में उसे प्लेजर देने के लिए आने के लिए कहती है ये बात डूइस भी सुन रहा था इसलिए एंटॉइन के आने पर वो उसे पूछता है अच्छा आप मुझे ये बताईए कि आप क्या काम करते हैं मैं तो पूरा दिन मेहनत करके बस 34 डॉलरी दिहारी निकाल पाता हूँ एंटॉइन उससे कहता है कि वो एक जिगलो है और उसका काम लड़कियों को प्लेजर देना है जिसके बदले में उसे लड़किया बहुत सारा पैसा देती है इसी बीच वो अपने टांगों में लटक कर अपने टेस्टोस्टेरन हर्मोन को बूस्ट करने का उसे एक तरीका भी सिखाता है अगले दिन फिर से डियोस एक गंदे पूल को साफ कर रहा था तब एंटॉइन उसके पास आकर उसे एक बिजनेस के काम पर जाना है इसलिए एंटॉइन डियोस को तीन हफते के लिए उसके घर की देखबाल और उस मचली की देखबाल करने के लिए कहता है डियोस पहले तो ये करने के लिए तयार नहीं था लेकिन जब वो घर के अंदर से एक पठाके लड़की को बाहर निक की गाड़ी को चलाया तो वापस आकर वो उसकी जान ले लेगा जो कहकर वो स्विजलेंड के लिए निकल जाता है उसके जाते ही डियूस के तो बल्ले बल्ले हो जाता है और वो उसके बिस्तर में उचल कुद करने लगता है इसी बिच उसके बिस्तर में एक यूज किया हु उसके पीछे खुल जाता है और उसमें अशलिल अशलिल वीडियो चलने लगता है इसी बिच कोई दर्वाजे को नौक करता है और इधर ड्यूस बहुत सारी बटन को दबाने पर भी टीवी को बंद नहीं कर पाता इसलिए वो ऐसे ही दर्वाजे को खोलता है दर्वाजे के ब आग लग जाती है वो किसी तरीकी से जूल जूल कर उस करोरों के फिच टैंक को पकड़ता है जिससे वो फिच टैंक करी टूटकर बिखर जाता है और वो मुह के बल गिरता है इसके बाद वो फ्रिज से बियर निकाल कर उससे आग को बुजाता है और फिर उन सारे मचलियों को कटोरा डिबबा ग्लास और छोटे-छोटे बरतोनों में पानी डाल कर किसी तरीके से बचा कर रखता है इसके बाद वो एक आदमी को बुला कर उसे एकुरियम को फिर से पहले के जैसे बनाने के लिए जिसमें वो आदमी कहता है कि वो एकुरियम बहुत पुराना था और उ इसके पास कोई दूसरा रास्ता भी तो नहीं था अगर वो इस एकुरियम को फिर से पहले के जैसा नहीं बना पाता तो घर आकर एंटोइन उसकी जान ले लेगा इसलिए वो इस चीज़ को सोच सोच कर काफी परेशान हो रहा था रात को जब वो धक हार कर सो रहा था तब इस एक औरत कॉल करके प्लेजर देने के लिए अपने घर बुलाती है दरसल वो डियूस को ही एंटोइन समझ रही थी अब बैसे कमाने का इतना अच्छा मों का डियूस छोड कैसे सकता था इसलिए वो भी सूपरमैन की तरह लाल चेड़ी पहन कर उस औरत के घर पहुंच ज जाते जाते वो अरत उसे 10 मिनिट के लिए 10 डॉलर देती है जिसको पाकर डियूस के मुह में चमका जाती है क्योंकि आज उसने पहली बार कम मेहनत करकी ज्यादा पैसा कमाया था वो उन पैसों को लेकर सिधा एक नाइट क्लब में पहुचता है और उन पैसों से महंगी महं जाती है और फिर डियूस उसे घर लेकर जाता है घर पहुचते ही डियूस उससे 10 डॉलर यानि उसका चार्ज मांगता है जिसमें वो लड़की कहती है कि वो एक प्रोस्टिटूट है और उल्टा डियूस को ही उसे 500 डॉलर चार्ज देना होगा ये सुनकर डियूस सोचता ह है कि ये तो चोर के घर में डखेती हो गई वो उससे कहता है नहीं नहीं तुम मुझे नहीं बेल कि मैं तुम्हें सर्विस दे रहा हूँ इसलिए तुम्हें मुझे 10 डॉलर देना है जिसमें वो लड़की उससे 500 डॉलर मांगती है और बात हाता पाई तक आ पहुचता है पहल अगले दिन टीजे नाम का एक आदमी डियूस से मिलने के लिए आता है जो की दरसल जीगलो यूनियन का लीडर था डियूस उसे देखकर सब कुछ सच सच बता देता है कि कैसे उसने एकुरियम को ठीक करके नहीं दिया तो घर आने पर एकुरियम उसकी जान ले लेगा अब अगले दिन वो टीजे के मुह पर कह देता है कि वो इसकाम को और नहीं करेगा लेकिन टीजे जब उसे पिछली रात उसने जो मेहनत की उसका पैसा देता है तब वो टीजे से कहता है ठीक है मैं करने के लिए तैयार हूँ पर मुझे सोचने के लिए कुछ बक्त चाहिए दूसरी तरफ हम डिटक्टिव ग्लुकोज को देखते हैं जो उन दोनों की बात छिप कर सुन रहा था इधर डियूस जब बात्रूम में टॉलेट करने के लिए जाता है तब वो वहाँ के हाइट इतनी ज़्यादा है कि डारेक्टर ने पूरी की पूरी मुवी में इसकी शकल हमें एक बार भी नहीं दिखाया और इसलिए मैंने इस मुवी में इसका नाम कोकोनाट ट्री रख दिया खेर कोकोनाट ट्री डियूस को बच्चों की तरह गोदी में उठाकर उसे बे पास जाता है जिसको मिर्गी का दौरा आता था वो डियूस से कहती है कि वो इस मिर्गी के दौरे को कंट्रोल करने की बहुत कोशिश करती है लेकिन ये उसके काबू में नहीं आता डैनिस इन सभी लड़कीों को सर्विस दे दे कर बहुत परिशान हो चुका था क्योंकि वो जिस भी लड़की को सर्विस देता था वो अंधि कानी लूली लंगडी ही निकलती थी इसलिए वो टीजे को साफ साफ कह देता है कि वो ये काम और नहीं करेगा तब टीजे उससे कहता है कि इस बार वो बुढ़की को प्लिजर देने के लिई जाएगा वो एकदम पठा का लड़की होगी। अब डैनिस उसकी बात मानकर अगले क्लाइंट के पास जाता है। रेस्टूरेंट में एक अन्धी बुढिया उसे इशारों में अपने पास बुलाती है। डैनिस सोचता है कि उसके किस्मत में इससे अच्छा और क्या ही मिल सकता है। लेकिन उस बुढिया ड्यूस का पीछा कर रहा है यहां पर ड्यूस उससे फिर से जुट कहता है कि वो कोई जीगलो वीगलो नहीं है और वो तो बस Kate को डेट कर रहा है खेर अगले दिन वो T.J. को बताता है कि वो Kate को पसंद करिने लगा है जिसमें T.J. उसके उपर भड़क जाता है और उसे प्या कर रहा था तभी उसे याद आता है कि आज उसके पिता का बड़े है इसलिए वो केट को अपने पिता से मिलाने के लिए लेकर जाता है केट वहाँ पर उसके पिता को हैपी बड़े विश करती है अब क्यूंकि ड्यूस के पिता भी एक टाइम पर बहुत बड़ा जिगलो रह था इसलिए वो उल्टा केट के उपर ही चांस मारने लगता है और उधर ये देकर ड्यूस आग बबुला हो रहा था खेर आगे केट ड्यूस को अपने घर लेकर जाती है और वो दुनों वहाँ पर रोमेंस करना शुरू कर देते हैं ड्यूस जब उसके पैर उसकी चुमी ल फिर से और एक खुबसूरत लड़की को सर्विस देने के लिए जाता है लेकिन वहाँ पर पहुँचकर उसे ऐसास होता है कि वो केट के साथ चीट कर रहा है और वो केट को पसंद करता है इसलिए वो उस लड़की के साथ खचा-खच मचाने से मना कर देता है लेकिन वो की डिटेक्टिव ग्लुकोज की बीवी है आगे बाहर निकलते वक्त के डिउस को उस लड़की के साथ देख लेती है और उसके उपर गुसा होकर वहाँ से चली जाती है अब गेट के जाने के दुख में डिउस दुखी होकर जब एक बीच साइट पर बैठा हुआ था तब पर डिउस की बातों पर डिटेक्टिव ग्लुकोज को भरसा होता है और उस रात वो दुनों डिटेक्टिव ग्लुकोज के बीवी के साथ थ्रिसम करने के लिए जाते हैं खेर कुछ दिन बाद डिउस के पास जाकर उसे मनाता है और उसकी दिल की बात बताता है केट भी उस सबसे पहले अपनी बेश कीमती फिश टैंक को चेक करता है और तब उसके छूते ही वो फिश टैंकर तूटकर विखर जाता है एंटोइन समझ जाता है कि डियूस ने जरूर कोई घपला किया है इसलिए पोव से मारने के लिए जाता है तभी दूसरी तरफ से केट डियूस को बचानी के लिए अपनी टांग अड़ाती है और उसकी तरफ अपना नकली टांग फेकती है पहले राउंड में तो डियूस उससे बच जाता है लेकिन दूसरे राउंड में एंटोइन उसकी तरफ चाकु छूरिया फेकता है डियूस उन सभी हतियार उसे बचने के लिए प टीजे जो की अलमारी के अंदर चिपा हुआ था वो अलमारी के अंदर ही एक लड़की को लपेट लेता है और इधर केट भी ड्यूस के पास आकर सारे गिले शीकवे को दूर करके उसे पकड़ती है और दोस्तों इसी के साथ ही इस मुभी की कहानी समाप्त हो जाए